अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं ArzooKazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के नए एपिसोड के साथ हम हाजिर हैं। मौसम चेंज होता जा रहा है, बारिश हो रही है जी, Islamabad में खूब बारिशें हो रही हैं, मौसम ठंडा हो गया है और यकीनन जो लोग हमें देख रहे हैं ख़ास तौर से भारत में, आ, उनकी तरफ भी मौसम यकीनन बहुत अच्छा हो गया होगा और गर्मी जो है उसको सबने टाटा बाय बाय कर दिया होगा। बात हम करेंगे जी Pakistan की। सबसे पहले हम आपको ये बताते चलें कि जी जो फ्यूल प्राइस है वो कम कर दी गई है। जी हाँ, बताया यही जा रहा है, सुनने में यही आ रहा है और न्यूज़ भी यही है कि जी जो फ्यूल प्राइस है उसकी कीमत तकरीबन फोर्टी रुपीज़ जो है वो कम कर दी गई है। जी हाँ, जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसकी तरफ से फ्यूल प्राइस जो है वो एक तरह से कहा जा रहा है कि जी बहुत कम की गई है और उसमें फोर्टी रुपीज़ पर लीटर जो है वो कम की गई है। और अब जो इस वक्त फ्यूल प्राइस है वो मैं आपको अगर बताती चलूं तो जी इसमें जी petrol प्राइस जो है उसमें फोर्टी रुपीज़ कम होके वो two hundred eighty three point three eight जो है वो पर लीटर इसमें आप देख सकते हैं, जी हाँ, पर लीटर हो गया है। और इसके साथ साथ जी डीजल प्राइस जो है उसमें फिफ्टीन रुपीज़ कमी के बाद वो तीन सौ तीन रुपये, three, three hundred and three point eighteen यानी अट्ठारह पैसे भी यानी उसमें कम कर दिए गए हैं। अब देखते हैं कि ये कितने दिन ये सब कुछ रहता है। वैसे बताया तो ये जा रहा है कि क्योंकि पूरी दुनिया में ही फ्यूल प्राइस कम की गई है तो इसीलिए Pakistan में भी फ्यूल प्राइस जो है वो हमें कम करके मिल रही है। अब अच्छी बात है, वैसे कुछ दिन तो कम से कम लोगों के अच्छे निकलेंगे, वरना तो यही परेशानी रहती है कि आखिर लोग अपना गुजारा करें तो कैसे करें। बहरहाल हम आपको ये भी बताते चलें, डीआई खान में जी जो है तकरीबन पंद्रह करोड़ के बताए जा रहे हैं कि सिगरेट स्मगल किए जा रहे थे। जी हाँ, सिगरेट स्मगल किए जा रहे थे जो कि कस्टम ने पकड़ लिया है और डीआई खान का बताया जा रहा है कि ये स्मगलिंग जो है वो डीआई खान से की जा रही थी। खैर अब तो बचत हो गई है, देखते हैं कि आगे किस तरीके से बात चलती है। बात हम करेंगे जी बिल्कुल एक बार फिर बिलावल भुट्टो जरदारी की, और उनके साथ आपको जो दूसरे साहब नजर आ रहे हैं उनका नाम है जी फैसल करीम कुंडी। फैसल करीम कुंडी साहब जो है पीपल्स पार्टी के काफी एक्टिव मेंबर हैं। उनका कहना है बिलावल भुट्टो जरदारी अगर प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो Pakistan के तमाम मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। जी हाँ, ये कहना है फैसल करीम कुंडी साहब का। वैसे इससे पहले कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो फॉरेन मिनिस्टर बने थे, तब कौन सी मुश्किलें हल हो गई थी, या अभी नवाज शरीफ साहब के आने पे भी जो बार बार कहा जा रहा है कि नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बनेंगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा, ये बात भी काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि आखिर नवाज शरीफ साहब के पास आखिर कोई रोड मैप होगा, कोई प्लानिंग की होगी, कुछ तो बताएं कि आखिर आकर वो करने क्या वाले हैं। मगर खैर देखते हैं कि ये लोग इस चीज़ को लेकर किस तरह से आगे बढ़ते हैं। महंगाई तो बहरहाल अपनी जगह पर है, फ्यूल प्राइस ज़रूर कम हुआ है, लेकिन जिन चीज़ों की प्राइस बढ़ चुकी है Pakistan में पहले ही, चाहे वो खाने पीने की चीज़ें हों या दूसरी चीज़ें हों, चाहे मेडिकल हो, वो प्राइस अपनी जगह पर है और गवर्नमेंट उन प्राइसेस को कम कराने में अभी तक नाकाम रही है। एक वीडियो देखते हैं।
नमस्कार। petrol diesel की बढ़ती कीमतों से घबराना नहीं है। इसका भी वही बचाव है जो कोविड का है। घर में रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। सरकार को आपकी बहुत चिंता है। महंगाई एक बीमारी है, इससे बचें। खाना कम खाएं, कपड़े फटे पुराने पहनें और हो सके तो कहीं पर भी पैदल ही जाएं। ईंधन वाले वाहनों का प्रयोग ना करें। ध्यान रहे, हमें महंगाई से लड़ना है, सरकार से नहीं।
जी, तो आपने देखा ये तो खैर किसी ने India से शायद वीडियो बनाई है, लेकिन हाल Pakistan का भी वही है कि हमें महंगाई से लड़ना है, सरकार से नहीं। कपड़े आप फटे पुराने पहन लीजिए और खाना कम ही खाइए तो अच्छा रहेगा। petrol बचाइए और जैसे कोविड में हाल था वही हाल इस वक्त करके रखिए। घरों में रहिए, बाहर मत निकलिए, खाना पीना कम रखिए तो अपने आप ही महंगाई महसूस नहीं होगी। ये कहना है जी आ, बिल्कुल हमारी गवर्नमेंट का भी यही कहना है और हमारे यहाँ जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो भी यही कुछ बात कर रहे हैं। हमने कल आपको जी वीडियो दिखाई थी और हमने बताया था आपको कि किस तरह से घोड़ों पे जो है लोग जा रहे हैं, कहाँ भला फ़लस्तीन, जी हाँ, इसराइल पे हमला करने। लेकिन इससे पहले लब्बैक वाले यानी कि तहरीक लब्बैक Pakistan वाले भी जो है अपनी पॉलिटिकल रैलीज में घोड़ों का इस्तेमाल करते रहे। उससे कम से कम Pakistan में ये तो पता लगता है कि घोड़े अभी भी मौजूद हैं। जी, ये थे साद रिजवी जो कि तहरीक लब्बैक के चेयरपर्सन हैं आजकल अपने फादर के बाद, और खादिम हुसैन रिजवी आपको याद होगा वो किस किस्म के बयानात दिया करते थे, बिल्कुल ये भी उन्हीं की एक फ़ोटो कॉपी है और उसी किस्म की बातें करते हैं। लेकिन बहरहाल यहाँ से तो लोग घोड़ों पे जो है आपको मालूम है कि फ़लस्तीन तक जाने की बात कर रहे हैं, तो फिर इनसे पहले ये भी घोड़ों पे सवार हो चुके हैं, लेकिन देखते हैं कि आगे कहाँ तक ये लोग फ़लस्तीन पहुँचते भी हैं या नहीं। वैसे तो तहरीक लब्बैक वालों ने भी यकीनन अपने घोड़े तैयार कर लिए होंगे। अब बहुत से लोगों का कहना ये भी है कि जी घोड़ों पे गधे बैठे दिखाई दे रहे हैं। खैर वो आपका अपना मामला है, आप लोग जो समझना चाहें समझ सकते हैं। बात हम करेंगे एक बार फिर पाकिस्तानी रुपीस की, और कहा यही जा रहा है कि जी रोज जो है वो कम से कम भी दो से पाँच रुपए जो है डॉलर की प्राइस वो गिर रही है। और इससे पहले ही कर लेते, अगर ऐसा ही कोई जादू का चिराग था तो पहले क्यों नहीं इस्तेमाल किया गया? मुझे हैरत है कि इससे पहले ये सब चीज़ें क्यों अप्लाई नहीं की गई और क्यों Pakistan का इतना बुरा हाल होने दिया। बहरहाल अगर अभी भी किया है तो, और चाहे आर्टिफिशियल तरीके से ही किया हो, तो कुछ ना कुछ बेहतरी की तरफ ही जा रहे हैं। साथ साथ हम आपको ये भी बताते चलें कि Pakistan पर जो लोन है, यानी Pakistan ने जो मुख्तलिफ कंट्रीज से लोन ले रखा है, वो अभी तक 64,000 बिलियन रुपीस हो गया है। जी हाँ, 64,000 बिलियन, जी हाँ 64,000 बिलियन, लेकिन रुपीस, डॉलर नहीं कह रही, बिलियन रुपीस में बताया जा रहा है कि पहुंच चुका है। साथ साथ पीआईए का बुरा हाल है। जी हाँ, Pakistan इंटरनेशनल एयरलाइन, जी हाँ, उसका हाल खराब है और सभी जानते हैं कि कई प्लेन्स जो हैं वो ग्राउंड हो चुके हैं, फ्लाइट्स नहीं चल रही हैं। इसके बावजूद पीआईए में लोगों को जो एम्प्लॉयज हैं उन्हें बोनस दिया जा रहा है। वो कैसे दिया जा रहा है वो बोनस? वो वॉशिंग पाउडर नहीं दिया जा रहा जो भारत में और Pakistan में इस्तेमाल होता है कपड़े धोने के लिए। मेरा ख्याल है कि उनको कुछ सैलरी में एक्स्ट्रा पैसे जो दिए जा रहे हैं बोनस, वो उसकी बात हो रही है। अगर पीआईए इतना खसारे में चल रहा है, पीआईए का इतना बुरा हाल है, पीआईए के पास पैसा नहीं है कि वो अपने जहाज जो है वो लेके कहीं जा सके या कहीं चला गया है तो वापस आ सके, ये सब प्रॉब्लम्स चल रही हैं। लेकिन पीआईए के अपने जो तफरीह है, अपने जो मसला जैसे कहना चाहिए, अपने जो मौजे हैं वो अपनी जगह पर हैं और उन्होंने जी अपने जो एम्प्लॉयज हैं उनमें बोनस जो है वो अनाउंस कर दिया है। हम आगे बढ़ें और हम petrol प्राइस की बात हो रही है। खैर इसमें ये भी बताया जा रहा है कि अभी जी फोर्टी रुपीज कम किए, लेकिन उम्मीद ये की जा रही है कि फिफ्टी एट तक चला जाएगा, लेकिन अभी गया नहीं है, इसलिए पहले से लोग खुश ना हो। फिलहाल फोर्टी रुपीज कम हुए हैं और यकीनन उसके बाद जो है लोग petrol पंप के ऊपर लाइन लगी होगी। लाइन तो खैर वैसे भी लगी है, आज तक मैंने कभी देखा नहीं कि Pakistan में फ्यूल प्राइस बढ़ी हो लेकिन petrol पंप पे गाड़ियां नजर ना आए, ऐसा कभी हुआ नहीं। इसका मतलब यही है कि कहीं ना कहीं पैसा मौजूद है, मुल्क के अंदर पैसा जरूर मौजूद है, चाहे गवर्नमेंट के खजाने में हो या ना हो। आ, बहुत बार ये भी कहा जाता है कि भारत में जो गवर्नमेंट है वो अमीर है और जो पब्लिक है वो गरीब है, कि पब्लिक के पास इतना पैसा नहीं है लेकिन गवर्नमेंट के पास पैसा है जो कि मुल्क चलाने के लिए जरूरी होता है। अब Pakistan में इसका उलट है, Pakistan में पब्लिक के पास पैसा है, एक ख़ास किस्म की पब्लिक, आप समझिए जो ट्वेंटी परसेंट पब्लिक है, वो बड़े लोग जो है ना हमारे, उनके पास पैसा है, लेकिन जो गवर्नमेंट है उसके ख़जाने खाली हैं और ये ख़जाने खाली करके भी वही लोग ले गए हैं जिनके पास इस वक्त पैसा है। तो इसलिए इससे साफ पता लगता है कि मुल्क से कितनी दिलचस्पी है हमारे हुक्मरानों को और हमारी उस क्लास को जो मुल्क चलाते हैं। मौलाना फजलुर रहमान, जी हाँ, मौलाना फजलुर रहमान को आप लोग देख रहे हैं और आ, मौलाना साहब का कहना यह है, हम किसी के सामने सर झुकाकर सियासत करने को तैयार नहीं। मौलाना फजलुर रहमान का कहना यह है कि सर झुकाकर किसी के आगे वो सियासत करने को तैयार नहीं। हमने पगड़ियां सरों को झुकाने के लिए नहीं, सरों को ऊंचा करने के लिए पहनी है। बिल्कुल ऐसा ही है मौलाना साहब। तो फिर आप जाकर जीएचक्यू में और बाकी जगह पे जूते क्यों साफ कर रहे होते हैं कि आपको ले आए, आपको आपकी जो पॉलिटिकल पार्टी है उसको कुछ मदद की जाए। और हर गवर्नमेंट में आप होते हैं, चाहे किसी की भी हो। सिर्फ एक ImranKhan की गवर्नमेंट थी जिसमें आप शायद नहीं थे और कई सालों के बाद ऐसा हुआ था कि आप सियासत से बाहर हुए, वरना तो आप हर पॉलिटिकल पार्टी के साथ जो भी हुकूमत बनाए उसके साथ मौलाना साहब साथ साथ खड़े दिखाई देते हैं। और ये पहली बार हुआ कि जी आ, ऐसा पहली बार हुआ है सत्रह अठारह सालों में। बिल्कुल जी, ये गाना यहाँ इसलिए फिट आता है कि मौलाना साहब भी जो हैं वो पहली बार सत्रह अठारह सालों में पहली बार सियासत से बाहर हुए और उसका क्रेडिट जाता है ImranKhan को। ImranKhan साहब के साथ इनकी बनती नहीं, छत्तीस का आंकड़ा रहता है। और अब कहना यह है कि जी हमने पगड़ जो है वो सर ऊंचा करने के लिए पहनते हैं, सर झुकाने के लिए नहीं। लेकिन मौलाना साहब, हमने तो कई बार आपको उस पगड़ के समेत भी सर झुकाते देखा है और पगड़ हटा के भी। तो इसलिए ये किस, इस किस्म की बातें ना करें, इसलिए कि हमारे आज तक कोई पॉलिटिकल पार्टी ऐसी तो आई नहीं जिसने जो है वो जाके एस्टेब्लिशमेंट के पाँव ना पकड़े हों। हम आगे बढ़ते हैं और इससे पहले कि मौलाना साहब नाराज हो जाएं, हम आगे ही बढ़ जाएं तो अच्छा है। ये तो खैर मौलाना वो हैं किफ़ायतुल्लाह जी, इनका तो हमने आपको कल बताया ही था कि वो पूछ रहे हैं कि जी आखिर नवाज शरीफ साहब ऐसा कौन सा जादू का चिराग ला रहे हैं जिससे वो इकोनॉमी को ठीक कर लेंगे। और इससे पहले इसहाक डार साहब जो कि ImranKhan सॉरी जो कि नवाज शरीफ साहब के रिश्तेदार हैं वो भी आ चुके हैं, लेकिन कर वो भी कुछ नहीं पाए। मगर खैर अब मुफ्ती साहब को समझाने के लिए तो मेरा ख्याल है कि हमारे पास अल्फाज कम हैं और आ, उन्हें खुद ही समझना होगा कि आखिर नवाज शरीफ साहब ऐसा क्या करने वाले हैं। मगर फिलहाल नवाज शरीफ साहब आए नहीं है। इक्कीस अक्टूबर को आने का बताया गया है कि जी ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब की जो सवारी है वो Pakistan पहुंचेगी। उसके बाद आगे वो किस तरीके से मुल्क को लेकर चलते हैं ये तो बहरहाल वो खुद ही बता सकेंगे। बात हम करेंगे जी शोएब अख्तर की। कल आप लोगों ने मुझे याद ही नहीं कराया कि जी शोएब अख्तर साहब ने भी कुछ कहा था। मैंने आपसे कहा भी आ, मैंने आप लोगों से कहा भी कि मैं थोड़ी देर में बताती हूँ कि शोएब अख्तर साहब ने क्या कहा है, लेकिन आप लोगों से किसी ने मुझे रिमाइंड ही नहीं करवाया तो मैं भूल गई। आज मुझे याद आया कि वो शोएब अख्तर साहब का स्टेटमेंट तो रह ही गया। उनका कहना है जी मैच में मैच हारा, Pakistan मैच हारा है, लेकिन आपने उम्मीद नहीं आपने उम्मीद नहीं हारनी। Pakistan के पास अभी भी जो है क्वालिफाई करने के का मौका है और इन्हें ठंड रखनी चाहिए। जी हाँ, ठंड ही रख रहे हैं और ठंड शुरू भी हो गई है शोएब अख्तर साहब। और यकीनन Pakistan जिस तरह से मैच हारा है तो लग यही रहा था कि ठंड प्रोग्राम ही चल रहा है। मगर ये ज़रूर है कि आज हमारे टीवी चैनल पे कुछ सीनियर आपके क्रिकेटर्स बैठे हुए थे। वैसे तो आपके सीनियर क्रिकेटर्स जो है वो एक हम बाकी दुनिया के क्रिकेटर्स देखते हैं जो कि सीनियर होने के बाद भी बड़े हैंडसम और गुड लुकिंग नजर आते हैं, और एक हमारे क्रिकेटर्स हैं जो मैच से बाहर निकलने के बाद ये लंबी लंबी दाढ़ियां रख लेते हैं और मुल्ला बन के घूम रहे होते हैं। तो बहरहाल दो मुल्ला आज बैठे हुए थे और उनका कहना यही था कि जी अभी बहुत मौका है और Pakistan जो है वो फाइनल में पहुंच सकता है। यानी कि इतनी बुरी तरह से हारने के बाद भी ओवर्स भी कंप्लीट नहीं किए गए, फिर भी हमारे जो क्रिकेटर्स हैं, यानी जो सीनियर क्रिकेटर्स हैं, उनको अभी भी उम्मीद है कि Pakistan जो है वो किसी ना किसी तरीके से रो पीट कर या जूते खाकर या किसी तरीके से धक्के धुक्के देकर जो है वो फाइनल तक पहुंच ही जाएगा। लेकिन खैर हमें कोई ख़ास इनसे उम्मीद नहीं है, इसलिए हम बिल्कुल मजबूती के साथ बैठे हैं कि ये कभी भी बाहर हो सकते हैं। बहरहाल अच्छी की उम्मीद रखनी तो चाहिए, लेकिन अपनी जो परफॉर्मेंस है उस पर भी ध्यान देना होगा Pakistan की क्रिकेट टीम को। ये साहब जिन्हें मैं आपको स्क्रीन पे नजर आ रहे हैं, मलिक अहमद खान साहब, चार साल में गरीब आवाम की जिंदगी मुश्किल और मईशत तबाह हुई। जी हाँ, ये भी एक पॉलिटिशियन है और इनका भी इल्ज़ाम जो है वो सीधा सीधा ImranKhan की तरफ है और उनका कहना है कि चार साल में ImranKhan ने मुल्क को तबाह कर दिया, चार साल में ImranKhan ने जो है इकोनॉमी को तबाह कर दिया। बिल्कुल कर दिया, हम भी यही कह रहे हैं, लेकिन उससे पहले जो लोग आकर गए, वो जो पैसा खा गए, जो डकार गए और जो लेकर भाग गए, उनके बारे में भी अगर कोई बात कर लें तो बेहतर होगा। इसलिए कि खान साहब ने यकीनन इकोनॉमी को बहुत नुकसान पहुंचाया है, कंट्री को भी बहुत नुकसान पहुंचाया है, लेकिन पैसा लेके भागे खान साहब नहीं। एक चीज का क्रेडिट तो ImranKhan को जाता है। बहुत कोशिश की गई, बहुत उन्हें मैसेजेस पहुंचाए गए कि जी अगर आप कहीं जाना चाहें तो आप जा सकते हैं, आप सऊदी अरब भी जा सकते हैं, आप लंदन भी जा सकते हैं, लेकिन ImranKhan कहीं नहीं गए। लेकिन ये और बात है कि ImranKhan को गवर्नमेंट चलानी नहीं आई, ImranKhan को बिल्कुल भी समझ में नहीं आया कि आखिर मुल्क को चलाया कैसे जाता है, और इस वजह से उनके अनाड़ीपन की वजह से बहुत नुकसान उठाया Pakistan ने कि उनकी इकोनॉमी भी खराब हो गई और साथ साथ फॉरेन पॉलिसी का तो बिल्कुल ही फट्टा ही बिठा दिया खान साहब ने। तो ये भी हमने देखा। लेकिन ImranKhan के ऊपर करप्शन के भी कुछ केसेस हैं जिसका फैसला भी नहीं आया, लेकिन बहरहाल कुछ भी कहिए ImranKhan हमें भागते हुए दिखाई नहीं दिए और ना ही शायद उन्होंने अभी तक कोशिश की है। जबकि बाकी लोग जो हैं वो आपने देखा कि कहाँ कहाँ, कोई लंदन चला गया, कोई दुबई चला गया, लेकिन ImranKhan अभी तक यहीं है। और ज़ाहिर है जो लोग उन्हें लाए थे वो उनको सोचना चाहिए कि अब आखिर क्या सोच कर एक अनाड़ी आदमी को लाके उन्होंने बिठा दिया था और प्राइम मिनिस्टर बना दिया। उसके बाद उनकी कोई बात जो है उनकी ट्रेनिंग नहीं की गई, उन्हें कुछ बताया नहीं गया कि किस तरह से मुल्क को चलाते। यही वजह है कि हमने इस तरह की प्रॉब्लम्स फेस की। खैर अब हम अगर भारत की बात करें, भारत बहुत ज़बरदस्त तरीके से चल रहा है और इकोनॉमी भी ठीक है, फॉरेन पॉलिसी भी बहुत अच्छी है। साथ साथ क्रिकेट का मैच जो हुआ वो भी देखने लायक था और उन्होंने ज़ाहिर है Pakistan की टीम ने इतना शॉर्ट, उनको इतना कम मार्जिन के ऊपर वो चले गए थे कि उसको अचीव करना कोई ख़ास बड़ी बात नहीं थी। अब यहाँ पर लोग रो रहे हैं कि जी आ, Pakistan मैच हार गया, Pakistan मैच हार गया, Pakistan मैच हार गया, लेकिन नेक्स्ट मैच के लिए भी उनका हौसला बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन Modi जी क्या कह रहे हैं?
आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है। आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए, मेरे तक आवाज आ रही है।
जी हाँ, और ये थे प्राइम मिनिस्टर Modi जो कह रहे थे कि आप लोग आप लोग रोना बंद कीजिए। बात अगर हम एक बार फिर करें जी उसकी फ़लस्तीन की और इसराइल की, तो कई कंट्रीज जो हैं वो कोशिश कर रही हैं कि जंग बंदी की जाए, ये जंग जो है उसको रोका जाए, इस वॉर को रुक जाना चाहिए ताकि मज़ीद लोगों की जानें ना जाएं और मज़ीद लोग परेशान ना हों। लेकिन अभी तक कोई ख़ास पॉजिटिव न्यूज़ हमें नहीं आई है। बहुत से मीडिया हाउसेस जो हैं जिसमें कि भारत के भी कई लोग शामिल हैं, वो भारत वो भारत इसराइल पहुंचे हैं और वहां से रिपोर्टिंग कर रहे हैं। Pakistan से क्योंकि हमारे पासपोर्ट पर ही नहीं है कि जी हम इसराइल जा सकते हैं, शायद इस वजह से अभी तक हमने अपने यहाँ मीडिया के किसी को भी नहीं देखा कि वो गए हो या वो जाकर जो है इसराइल ना सही, चले इसराइल के लिए तो हमारे यहाँ लिखा हुआ है ना कि इसराइल नहीं जा सकते, तो फ़लस्तीन तो जा ही सकते थे, लेकिन हमारे मीडिया पर्सन में से कोई भी इस वक्त फ़लस्तीन नहीं गया है, कोई भी जाकर वहां से हमास के लोगों का इंटरव्यू करता हुआ हमें दिखाई नहीं दे रहा, जो कि हमें यकीनन करना चाहिए था। अगर हम हमास के साथ खड़े हैं तो जाइए, जाकर वहां पर इंटरव्यू कीजिए और लोगों की रिपोर्टिंग कीजिए वहां से, जैसे बाकी दुनिया का मीडिया कर रहा है तो आप लोग भी जाइए। लेकिन नहीं, हमारे वाले हमारा मीडिया जो है वो जी मैच देखने तो जा, जाना चाहता है भारत, लेकिन जी वो फ़लस्तीन जाना नहीं चाहता। वहां जाकर जो है जो कुछ वहां पर हो रहा है ग्राउंड पे उसको कवर करने के लिए तैयार नहीं है। मगर खैर यहाँ से बैठ के भी बहुत से लोग बात करें, हालांकि ये तो बड़े बड़े मीडिया हाउसेस में काम करते हैं ये लोग, ये तो हमारी तरह ऐसा नहीं है कि एक छोटा सा यूट्यूब चैनल है और हम खुद ही सब कुछ कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। आ, ये तो बड़े बड़े लाखों करोड़ों के बल्कि कहना चाहिए आ, उनके मीडिया हाउसेस हैं और लाखों करोड़ों की जो है ये सैलरीज भी लेते हैं, तो फिर इनको तो बिल्कुल हक बनता है कि ये जाएं फ़लस्तीन और जाकर वहां से रिपोर्टिंग करें। लेकिन ऐसा करते हुए हमारे लोग दिखाई नहीं दे रहे और ना ही कोई ये शौक जाहिर कर रहा है कि उसको वहां जाना है। जहां तक मैंने पहले भी बात की थी, मैं आज भी उसी बात पे कायम हूँ। मुझे यकीन है कि अब Pakistan वाले जो हैं वो यकीनन डोनेशन जमा करना शुरू करेंगे फ़लस्तीन के नाम पर और ख़ुद ही खा पी जाएंगे। ये भी मुझे पूरा भरोसा है अपने लोगों पे, क्योंकि हम इससे पहले भी देख चुके हैं, कभी कश्मीर कॉज के नाम पे और कभी अफगानिस्तान में वॉर के नाम पर इन्होंने बहुत डोनेशंस जमा किए, लेकिन वो डोनेशंस कहाँ गए ये तो ना कश्मीर वाले जानते हैं और ना अफगानिस्तान वालों को पता है। लेकिन हाँ, इनको पता है जिन्होंने जमा किया और जिनके बैंक्स में गया, जो खा पी गए। और अब ये इस जो है फ़लस्तीन के लिए शुरू करेंगे। लेकिन मैंने जैसे कहा था एक शो में भी कल मैंने बात की है, बल्कि वो शो शायद आज ही लगा है, उसमें भी मैंने बात की है कि अगर Pakistan की गवर्नमेंट अनाउंस करे कि वो इसराइल के लिए जो है डोनेशन जमा करेगी, इसराइल को डोनेशन भेजेगी, क्योंकि बहरहाल इंसान वहाँ भी रहते हैं, उनका भी बहुत नुकसान हुआ है, बहुत जाने गई हैं। और अगर इसराइल के लिए Pakistan की तरफ से किसी किस्म का डोनेशन भेजा जाए, जो कि हम अक्सर कहते हैं कि जी हम मज़हब को बीच में नहीं लाते, हमारे लिए रिलीजन इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, हम इंसान को इम्पोर्टेंस देते हैं। अगर Pakistan की गवर्नमेंट ने कभी अनाउंस किया कि वो इसराइल के लिए डोनेशन भेजेंगे, इसराइल की मदद करने के लिए यहाँ से खुराक जाएगी, खाना जाएगा, पानी जाएगा, मैं या आ, कहने चाहिए कि मेडिसिन जाएंगी और किसी तरह की मदद जाएगी, तो सबसे पहला डोनेशन मैं ही दूंगी इसराइल के लिए। ये मैं आज भी कह रही हूँ और इस बात पे मैं कायम हूँ। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि हमारी गवर्नमेंट के अंदर इतनी कोई शर्म होगी। बहरहाल यहाँ से हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.